दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी वेबसाइट की इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ जो हर किसी के काम की है। अगर आप एक कंप्यूटर स्टूडेंट है, आप एक कंप्यूटर ऑपरेटर है या फिर कंप्यूटर यूजर है, आप जो कोई भी हो, आपको ये वेबसाइट कभी ना कभी काम में आ सकती है। कभी ना कभी क्यों, हमेशा काम में आ सकती है, क्योंकि हमें हमेशा हमारे फेसबुक, व्हाट्सअप या इंस्टा पे अलग अलग फोटो अपलोड करने होते हैं बैकग्राउंड चेंज करके अपने खुद के फोटोज़। तो ऐसे में अगर आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो आप विजिट कर सकते हैं picwish.com, जहाँ पे आप वन क्लिक से इमेज का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे इस इमेज का बैकग्राउंड मैं बस क्लिक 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 करते जा रहा हूँ और चेंज होते जा रहा है दोस्तों। और इस वेबसाइट की खासियत मैं आपको बताऊँ तो ये वेबसाइट पे जो इमेज आप अपलोड करते हो उसके बाद इमेज का बैकग्राउंड चेंज करके आप डाउनलोड करते हो तो इसकी क्वालिटी एज इट इज रहती है। मतलब ऑनलाइन वैसे बहुत सारी बैकग्राउंड चेंज की वेबसाइट मैंने देखी है और मैंने रिकमेंड भी पहले की थी, लेकिन वहाँ पे क्या होता है कि बैकग्राउंड चेंज होने के बाद जब इमेज आप डाउनलोड कर लेते हो तो इमेज की क्वालिटी लूज हो जाती है, पिक्सेल्स दिखने लग जाते हैं, हिंदी में बोले तो इमेज फट जाती है। अगर आपको लगता है कि भाई इमेज की क्वालिटी लूज ना हो तो आप picwish.com पे विजिट करके इमेज का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, लेकिन कैसे करना है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। साथ ही में इस वेबसाइट पे और भी टूल्स है, जैसे कि इमेज को आप कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं। कई सारी बार हमें इमेज की क्वालिटी बिना लूज किए इमेज को कॉम्प्रेस करना रहता है, इमेज की साइज कम करनी रहती है, तो भी आप इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड है तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. सो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा था कि आप एक क्लिक से इमेज का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, आप इमेज को कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं और ये सब आप कर सकते हैं without losing its quality. Image की क्वालिटी वैसे की वैसे रहेगी। तो इसे करने के लिए आपको आना पड़ेगा आपके ब्राउजर में और विजिट करना पड़ेगा picwish.com, जो कि मैंने ऑलरेडी विजिट किया है। जैसे आप विजिट करोगे आपके सामने आ रहा है remove image background free and fast, बिल्कुल फ्री है। तो अपलोड इमेज बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। तो जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने ये पॉपअप आ रहा है जहां से आप इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी जहां कहां इमेज है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे आपके डेस्कटॉप पे हो सकती है, जहां पे भी है आप फिलहाल इमेज सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे एक इमेज सेलेक्ट कर रहा हूँ और इसे ओपन कर रहा हूँ। जैसे मैं इसे ओपन करूंगा ये यहाँ पे लोड हो रही है, आप देख सकते हैं इमेज यहाँ पे लोड हो गई और इसका बैकग्राउंड पूरा का पूरा रिमूव हो चुका है। और यहाँ पे आपको और ऑप्शंस भी मिलते हैं, इतना ही नहीं कि भाई बैकग्राउंड रिमूव कर रहा है ऑटोमेटिक। यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस और मिल रहे हैं, इरेज और कीप। जैसे इस इमेज में से आपको कुछ और इरेज करना है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ध्यान से कि यहाँ पे थोड़े से बाल आ रहे हैं तो मैं उसे इरेज करना चाहता हूँ, राइट। यहाँ पे ऊपर थोड़े से बाल हवा में दिख रहे हैं तो ये हवा वाले बाल मैं हटाना चाहता हूँ, तो मैं इरेज बटन पे क्लिक करूंगा, ब्रश की साइज थोड़ी सी बढ़ाऊंगा, देखिए ब्रश की साइज, और यहाँ पे आके ये दिखाई दे रहा है ना, ये जो है यहाँ पे आके इरेज को मैं थोड़ा सा ऐसा इरेजर टूल से यहाँ से ड्रैग कर लूँगा। जैसे मैं इसे ड्रैग करूँगा यहाँ पे आप देख सकते हैं वो बाल गायब हो गए। आप यहाँ पे नीचे भी ड्रैग करना चाहते हो तो आप इसे इरेजर टूल से यहाँ पे ड्रैग कीजिए, तो आप इसे ड्रैग करके यहाँ पे देख सकते हैं, ये है ना गायब हो गया। तो आप इरेज भी कर सकते हो और कीप मतलब कुछ चीज़ें ऐड करनी है, रखनी है तो कीप पे क्लिक कीजिए, ब्रश की साइज बढ़ाइए और यहाँ पे आप कीप कर सकते हैं इमेज के ऊपर कुछ चीजें। तो इमेज का बैकग्राउंड प्रॉपरली रिमूव करना है तो आप इन ऑप्शंस की भी मदद ले सकते हैं, इरेज और कीप। ओके, तो मैं और एक इमेज अपलोड करके दिखाता हूँ। अपलोड बटन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, अपलोड इमेज बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने इंट्रो पार्ट में जो इमेज आपको दिखाई थी वो मैं लेता हूँ। ये देखिए ये अपलोड हो रही है और विद इन सेकेंड्स आप देखोगे दो तीन सेकेंड्स लगेंगे अगर इमेज बड़ी है तो। यहाँ पे वो लोड भी हो रही है और उसका बैकग्राउंड भी रिमूव क्या आ रहा है। वाह क्या बात है। और साथ ही में आपको एक और ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एडिट ऑप्शन। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। जब आप एडिट ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको आ रहा है चेंज बैकग्राउंड और क्रॉप भी ऑप्शन आ रहा है। फिलहाल क्रॉप करना है तो क्रॉप कर सकते हैं आप। फिलहाल चेंज बैकग्राउंड में जाते हैं, आपको जो कलर चाहिए वो आप यहाँ पे दे सकते हैं, बस एक क्लिक से कलर दे सकते हैं। इवन इमेजेस में जाइए और यहाँ पे आपको कुछ रेडीमेड भी मिल जाते हैं, जैसे कि फैशन है, कार्टून है, तो आप यहाँ से कार्टून वाले इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं, फैशन वाले इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से वो बैकग्राउंड अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए क्लिक करते ये अप्लाई हो रहा है उसके बैकग्राउंड में, क्या बात है, राइट। ये आप बैकग्राउंड एक क्लिक से बदल सकते हैं ना। आ, उसके अलावा आप खुद की इमेजेस अपलोड करना चाहते हो तो माय पे क्लिक कीजिए। माय पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक प्लस ऑप्शन दिखाई दे रहा है, राइट। इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके पास जो भी इमेज पड़ी है, जैसे मेरे पास ये इमेज है और मैं इसे ओपन करता हूँ और जैसे मैं इसे ओपन करूंगा फिर से मुझे चेंज बैकग्राउंड में जाके उस इमेज को सिलेक्ट करना पड़ेगा। क्या बात है, राइट। आप ऐसे ढेर सारे यहाँ पे बैकग्राउंड अपलोड कर सकते हैं, आपको जो लगता है वो बैकग्राउंड अपलोड कीजिए और वो बैकग्राउंड आप यहाँ पे एक क्लिक से चेंज कर सकते हैं, है ना, इंटरेस्टिंग। तो यहाँ पे इमेज का बैकग्राउंड वगैरह चेंज हो गया तो आपको लगता है कि अभी इस इमेज को डाउनलोड करना है तो यहाँ पे डाउनलोड बटन आपको दिया है, डाउनलोड बटन पे क्लिक कीजिए, ये डाउनलोड हो रहा है और डाउनलोड होने के बाद इस इमेज को यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद मैं इस पर क्लिक करके देखता हूँ कि इसकी क्वालिटी कैसे है। तो मैं क्लिक कर रहा हूँ और जूम करके भी दिखा रहा हूँ, बिल्कुल इमेज यहाँ पे ब्लर नहीं है, ये प्रॉपर है जो कि यहाँ पे क्वालिटी आपको दिखाई दे रही है आपके सामने। मैं जूम करके भी दिखा रहा हूँ ना, तो ये क्वालिटी है, नहीं तो आप अगर अलग वेबसाइट पे करते हो तो वहाँ पे ये ब्लर आता है, क्वालिटी लूज हो जाती है। तो ये है PicWish वेबसाइट का प्लस पॉइंट दोस्तों। यहाँ पे इमेज की क्वालिटी वैसी की वैसे रहती है, विदाउट एड आप फ्री में इमेजेस यहाँ पे बैकग्राउंड बदल सकते हैं और इमेज बैकग्राउंड कैसे बदलना है मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि इमेज कॉम्प्रेसर। मैं इमेज कॉम्प्रेसर पे क्लिक करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ इमेज कॉम्प्रेस करके। तो मैं यहाँ पे अपलोड इमेज बटन पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे कोई भी एक इमेज ले रहा हूँ, जैसे मैं ये वाली इमेज ले रहा हूँ, इस इमेज के ऊपर राइट क्लिक कर रहा हूँ मैं और प्रॉपर्टीज, पहले राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज और इसकी साइज दिखाता हूँ। यहाँ पे आप साइज देख सकते हैं, इसकी साइज है 2.53 MB, राइट, एक्चुअल साइज है इसकी। और मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे इस इमेज को मैं अपलोड कर रहा हूँ।
अब आप देख सकते हैं इमेज अपलोड यहाँ पे हो गई है। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में compress के ऑप्शन आ रहे हैं। वो पूछ रहा है कि भाई आप इसे compress कैसा करना चाहते हैं, आप इसकी साइज compress करना चाहते हैं, नॉर्मल या क्वालिटी वाइज करना चाहते हैं, और उसका जो फॉर्मेट है आउटपुट जेपीजी लेना चाहते हैं या ओरिजिनल जो भी फॉर्मेट है वही रखना चाहते हैं। फिलहाल इसका ओरिजिनल फॉर्मेट तो जेपीजी, नीचे आप देख सकते हैं जेपीजी फॉर्मेट है। उसकी साइज आ रही है three eight four zero by five seven six zero pixel और two point fifty three M B ये आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब आपको यहाँ पे मैं क्लिक करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे साइज और ओरिजिनल बटन पे ऐसे रख के मैं अप्लाई बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं अप्लाई करूंगा इस इमेज के साथ वो क्या कर रहा है, इसकी साइज कैसे compress कर रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। तो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग डन हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई 2.53 MB से डायरेक्टली 830 KB आ चुका है। लगभग यहाँ पे 2 से 3 गुना साइज इसने रिड्यूस कर ली है। तो आप देख सकते हैं इस इमेज की साइज उसने 830 KB बनाई और पिक्सल एज इट इज रखा है उसने, पिक्सल को बिल्कुल उसने यहाँ पे छेड़ा नहीं है। इसका मतलब इसकी क्वालिटी एज इट इज रहेगी। आप डाउनलोड कीजिए। तो अब इसकी क्वालिटी हम देखते हैं। मैं इस इमेज पे क्लिक करता हूँ डाउनलोड करने के बाद और आप देख सकते हैं जूम करके भी ये क्वालिटी एज इट इज है, कोई भी यहाँ पे ब्लर नहीं है। इनकी स्माइल एज इट इज रह गई है, ब्लर नहीं हुई है smile. Okay, so I am just kidding, but आपको यहाँ पे समझ में आया कि इमेज compress कैसे कर सकते हैं हम। यहाँ पे कोई ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज की आपको जरूरत नहीं, बस इमेज अपलोड करो, यहाँ पे अप्लाई करो, दैट्स इट। एक एक क्लिक करना है, you can go for it. और इमेज को आप इनलार्ज भी कर सकते हैं, इमेज टू एक्स या फोर एक्स से इनलार्ज किया जा सकता है। यहाँ पे इमेज को आप क्रॉप भी कर सकते हैं, देखिए क्रॉप ऑप्शंस भी दिया है, आप कैसे क्रॉप करना चाहते हैं उसके अलग अलग साइजेस भी यहाँ पे दी गई है। आप बस क्लिक करो, उस साइज में यहाँ पे वो क्रॉप हो जाएगा। और इमेज को आप रिसाइज भी कर सकते हैं। रिसाइज करने के लिए बस यहाँ पे आप पॉइंट कम ज़्यादा कर सकते हैं, इमेज यहाँ पे कम ज़्यादा हो सकती है। पिक्सल की साइज यहाँ पे रिसाइज हो जाएगी इमेज की, अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप इसे कर सकते हैं रिसाइज। तो इतनी सारी चीजें आपको एक साथ एक वेबसाइट पे मिल रही है। आपको एक बार जरूर picwish.com को चेक करना चाहिए। मैंने तो आपको सारे टूल्स यहाँ पे बता दिए, आप एक बार यहाँ पे इस वेबसाइट पे आइए, ट्राई कीजिए। और डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट की ऑलरेडी लिंक दे दी है आपके लिए दोस्तों। और साथ ही में मेरे जितने भी चैनल है उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप जरूर चेक कर लेना। हमारी वेबसाइट भी डिस्क्रिप्शन में है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.